नमस्कार दोस्तों जै माता दी वर्ड बेस्ट मैजिक में आपका हर्दिक स्वागत है कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंड बॉक्स में जै माता दी जरूर लिखें माता रानी सबका कल्यान करेगी दोस्तों आज हम बात करेंगे तुलसी विवाह 2019 में कब मनाया और पूजा का सुमुरत क्या होगा इसकी संपूर पूजा विधी एमम्रत कथा क्या है पूरी जानकारी के लिए अन तक इस वीडियो के साथ बने रहें और अपना प्यार वसा देने के लिए हमारे चैनल वर्ड बेस्ट मैजिक को सस्क्राइब करें तो आएए शुरू करते हिंदू धर्म के अनुसार कार्तिक मास के सुक्ल पक्च की एका दसी वा देव उठनी एका दसी के दिन तुलसी विवा करने की प्रथा है तुलसी विवा में तुलसी के पौधे और भगवान विष्णू या पत्थर के सालिक ग्राम से विवा कराया जाता है तुलसी का पौ पुझा अधूरी मानी जाती है इस दिन भगवान नरायन चार मा की निंद्रा के बाद चगते हैं दोस्तों जिस घर में बेटी नहीं है वे दमपत्ती तुलसी विवा करके कन्यादान का पुनिप्राप्त कर सकते हैं कुछ लोग तुलसी विवा एका दसी के दिन करते हैं वही कुछ लोग तुलसी विवा का पर्व द्वा दसी तिति को मनाते हैं जो लोग एका दसी तिति को तुलसी विवा मनाते हैं उनके लिए यह पर्व 8 नवंबर 2019 दिन सुक्रवार को मनाया जाएगा और एका दसी तिति का प्रारंब 7 नवंबर 2019 को सुबह 9 बच कर 54 मिनट से लेकर एका दसी तिथी का समापन 8 नॉवंबर 2019 को दोपेर 12 बच के 24 मिनट तक रहेगी और जो लोग द्वादसी तिथी को तुलसी विवा करते हैं उनके लिए तुलसी विवा का पर्व 9 नॉवंबर 2019 दिन सनिवार को मनाया जाएगा और 2 दसी तिथी का प्रारम्ब 8 नुवम्बर 2019 को दोपहर 12 बच के 24 मिनट से लेकर दोपहर 2 बच कर 49 मिनट तक होगा दोस्तों तुलसी विवाग की विधी अत्यन्त सरहल है तुलसी विवाग के दिन हो सके तो व्रत रखें घर में तुलसी के साथ भगवान विश्णू या सालिंग ग्राम को इस्थापित करें तुलसी जी वह विश्णू जी की मूर्थी को पीले वस्तर से सजाएं क्योंकि पीला रंग विश्णू जी को अत्यंत प्री है तुलसी विवा में तुलसी के पौदे को साफ सुत्रा करके सजाएं उनके पास सुन्दर सी रंगोली बनाएं उनके चारों तरफ गन्ने का मंडब बनाएं तुलसी जी के पौदे को लहेंगा चुनरी उढ़ाएं और कलस इस्थापना करें और पूरा 16 स्रंगार की वस्तुएं तुलसी जी को चढ़ाएं फिर तुलसी जी की चुनरी का भगवान विश्णु जी के पीले पटके से गड़ बंधन करें उसमें अक्चत सुपाडी कुछ पैसे के साथ गड़ बंधन करें फिर मंत्रों के साथ उन्हें इसनान कराएं पूजा करें भोग लगाएं भगवान विश्णु का मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाई नमा और माता तुलसी जी का मंत्र ओम तुलसाई नमा के साथ विद्वत पूजा अर्जना करें खास कर भगवान विश्णु जी को आवले का भोग जरूर लगाएं एका दसी के दिन ऐसी मानिता है कि जितने आवले भगवान विश्णु को चड़ाते हैं उतने वर्ष स्वर्ग में जगह निश्चित हो जाती है इसलिए ग्यारा आवले का भोग अवस ही लगाएं और प्रंचमत का भी भोग जरूर लगाएं फिर विद्वत पूजा करें फिर आरती करें और भगवान विश्णु जी के लिए ओन जै जगदी सरे और माता तुलसी जी की आरती तुलसाजी तुमारी नमो नमो हरकी पटरानी नमो नमो ये आरती करें फिर विवा की सारी रसमे निभाएं अगर चाहें तो पंडित या ब्रामण की साहता से भी विद्वत रूप से तुलसी विवा संपन कराया जा सकता है फिर द्वा दसी के दिन पुनाद तुलसी जी और विश्नु जी की पूजा करें और प्रसाज ग्रहन करके वरत का पारण करना चाहिए और तुलसी के पाओदे को मंदिर या किसी ब्रामण को दान दे दें इससे आपको कन्य दान के बराबर पुन्य फल मिलता है इस दिन गन्ना आवला और बेर का फल खाने से जातक के सभी कस्ट दूर हो जाते हैं दोस्तों तुलसी विवा की कता इस प्रकार है तुलसी जी या तुलसी का पौधा पूर जनम में लड़की थी जिसका नाम वरंदा था राक्छस कुल में उनका जनम हुआ था बच्पन से ही वरंदा भगवान विष्णू की परमभक्त थी जब वे बड़ी हुए तो उनका विवाल जलनदर नामक राक्छस से हुआ वे बड़ा ही वीर और पराक्रिमी था उसकी वीर्ता का रहस्य था उसकी पतनी वरंदा का पती व्रता धर्म उसी के प्रभाव से वा सर्व विजय था एक बार देवताओं और जलनदर के बीच युद्ध हुआ जब जलनदर युद्ध के लिए जा रहे थे तब रंदा ने कहा जब तक आप युद्ध में रहेंगे तब तक मैं आपकी जीत के लिए पूजा और अनुस्ठान करूंगी उनके इस संकल्प के प्रभाव से जलनदर को युद्ध में हराना ना मुम्किन था तब सारे देवतागर बगवान विश्णु जी के पास गए तथा रच्छा की गुहार लगाई उनकी प्रातना सुनकर भगवान विश्णु ने वरंदा का पती व्रता धर्म बंग करने का निस्चे किया भगवान विश्णु ने उसके पती जलनदर का ही रूप रखा और वरंदा के पास गए जैसे ही वरंदा ने जलनदर को देखा तो पूजा से उड़ गई और जलनदर के चर्णु को इसपर्स किया उधर उसका पती जलनदर जो देवताओं से युद कर रहा था वरंदा का सत्वित भंग होते ही मारा गया जब वरंदा को इस बात का पता लगा तो वह क्रोधित होकर उन्होंने भगवान विश्नु को स्राब दे दिया और कहा कि आप पत्थर के हो जाओ भगवान उसी समय पत्थर के हो गए तब सभी देवता हाहा कार करने लगे माता लक्षमी रोने लगी और प्रातना करने लगी तब वरंदा जी ने अपना स्राब वापस ले लिया और वरंदा अपने पती के साथ सती हो गई उनकी राग से वहीं पे एक पौधा निकला तब विश्णु जी बोले इस पौधे का नाम तुलसी है और मेरा एक रूप इस पत्थर के रूप में रहेगा जिसे सालिग राम के नाम से तुलसी के साथ ही पूजा जाएगा और मैं बिना तुलसी के भोग स्विकार नहीं करूँगा तबी से तुलसी जी की पूजा सभी लोग करने लगे जो मनुष्य तुलसी के साथ मेरा विवा करेगा वै परम धाम को प्राप्त होगा तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवस से बताएं और इस वीडियो को एक लाइक जरूर दें साथ ही साथ इस वीडियो को फेस्बुक और वाटसप पे अपने दोस्तों और रिस्तेदारों के साथ अवस से एर करें और हमारे यूट्यूब चैनल वर्ट बेस्ट मेजिक से जुड़ने के लिए रेट कलर के सस्क्राइब बटन को अवस से क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ धन्यवाद